नमस्कार दोस्तों, आज हम 1613 जो हमारी गाड़ी है टाटा की, उसकी प्रेशर प्लेट को सेट करेंगे। दोस्तों, कई बार हमारी गाड़ी में कई प्रकार की प्रॉब्लम आ जाती है, जैसे कि गाड़ी में खिंचाई ना होना। तो दोस्तों, कई बार हमारी गाड़ी चढ़ाई में रुक भी जाती है और जब हम गेयर डालते तो गेयर सही से नहीं लगते हैं, आवाज़ करते हैं। तो दोस्तों, आज हम जानेंगे इसके बारे में कि हमारे फिंगर जो होते हैं उनकी कितनी हाइट होनी चाहिए और कहाँ पे हमारे फिंगर जो है वो बिल्कुल सही तरह से काम करेंगे, जिससे हमारी गाड़ी की खिंचाई भी अच्छी हो और जब गाड़ी हमारी लोड होगी तो फुल स्पीड में चले। जैसे दोस्तों हमने गाड़ी में फिट करते हैं फ्लाई व्हीलर, क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट तीनों को, तो उसी तरह हमने इसको फिट किया हुआ और इनके जितने भी नट हैं हमने फुल टाइट किए हुए। तो इसके बाद हम सेट करेंगे। देखिए दोस्तों, हमारे जो नट है वो फुल टाइट हो चुके हैं। इसके बाद हम माप लेंगे और माप से बिल्कुल बराबर फिंगर को रखेंगे। तो दोस्तों, मैं वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगा कि मैंने कहाँ पे ये फिंगर सेट किए हुए। मैं माप में बताऊंगा आपको कि मैंने फिंगर की हाइट जो है वो कितनी रखी हुई है। तो आप वीडियो को ज़रा ध्यान से देखिए ताकि हमारी गाड़ी की खिंचाई भी अच्छी हो और गियर भी हमारे सही ढंग से लगे। जब हम गाड़ी चलाएंगे तो कोई भी प्रॉब्लम ना हो, बिल्कुल आराम से। नहीं तो दोस्तों, कई बार देखते हैं हम, जब हम गियर डालते हैं गाड़ी में तो गाड़ी पूरी हिल जाती है, ढक। दोस्तों देखिए, हम बार-बार माप से माप रहे हैं कि हमारे जो फिंगर है वो बिल्कुल बराबर रहें, ताकि कोई फिंगर अप डाउन ना हो और हमारे गियर जो है वो बिल्कुल आसानी से लगे।
दोस्तों देखिए, तीन फिंगर वाली प्रेस्टर प्लेट है, आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। ये मेरा माप है और मैं अगली जो वीडियो होगी वो लीलैंड के बारे में होगी कि लीलैंड के फिंगर हम कहाँ पे सेट करेंगे। देखिए दोस्तों, हमने क्लच प्लेट में लेदर भी डाल रहे हैं, तो लेदर को कैसे फिट करते हैं, आप भी बड़ी आसानी से लेदर डाल सकते हैं। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें।